और इस बीच बड़ी खबर जार्खट के सियास्त से साबने आ रही है लोबिन हेमरम से जुड़ी ये बड़ी खबर है लोबिन हेमरम के बीजपी में श्रामिल होने की अटकलों पर जल्द लग सकता है विराम आपको बता देगे लोबिन हेमरम फिलाल राची इस्तित अपने आवास पर ही है और आज बीजपी में श्रामिल होने और सदिस्ता लेने पर बन सकती है सहमती तो लोबिन हेमरम ने न्यूस 18 को फोन पर इस बात की जानकारी दी है लोबिन हेमरम से जुड़ी आपको ये बड़ी जानकारी बड़ी खबर बता रहे हैं जहां लोबिन हेमरम के बीजपी में श्रामिल होने की अटकलों पर अब जल्द ही विराम लग सकता है जल्द वो कुछ साफ कर सकते हैं कि अब उनका अगला रुख क्या होने वाला है लोबिन हेमरम फिलाल अभी अपने राचे इस्तित घर पर ही मौचूद है और आज बीजपी में श्रामिल होने और सदस्ता लेने पर उनकी सहमती भी बन सकती है कई दिनों से ये खबरे चल रही थी कि ल अब सदस्ता को ले करके जो भी बाते हैं वो अब क्लियर कर सकते हैं और न्यूज 18 को उन्होंने फोन पर इसकी जानकारी दी है न्यूज 18 के समवाद दाता पवन राइ हमारे साथ फोन लाइन पर जुड़ चुके हैं पवन क्या कुछ फिलाल जानकारी क्या कुछ कि बीजय पी सामिल होंगे और इस तमाम अटकलोपर उन्होंने कहा है कि बहुत जल्दी इस पर अचलो पर जल्द विराम लग सकता है क्यों कि अब जू है यह धी एक पर ने काहा है कि आज उनकी बात चमपई-शॉरें से भी हुई है और वह कलकाता से दिली के तुलाश हु बड़े देता जो है BJP से उनसे वो मुलासात करेंगे और ताथी पार्टी में सामिल होने के साथ साथ आगे की क्या रनमिती होगी इस पर भी चर्चा होगी तो कह सकते कि आज साम तो जो है एक बड़ा जो है फैसला जो है इस पर आ सकता है इन लोगों के बीट समस्थी वो बन ठीक है बहुत शुक्रिया पवन तमाम जानकारी के लिए